पालकुर्मा के सुखरपक्स की आमलखी एकार्दिसी करने से समस्त पाप नस्ट हो जाते हैं इस व्रत का फल एक हजार कौदान के फल के बराबर होता है आमलखी एकार्दिसी व्रत कथा मांधाता भोले की हे वसिस्ट जी यदि आप मुझ पर किर्पा करें तो किसी ऐसे व्रत की कथा कहिए जिससे मेरा खल्यान हो भरसी वसिस्ट भोले की हे राजन सब वर्तों से उतम और अंत में मुक्ष देने वाले आमलखी एकार्दिसी के व् करने से समस्त पाप नस्त हो जाते हैं इस व्रत का फल एक हजार गौधान के फल के बराबर होता है अब मैं आप से एक बौरानिक कथा कहता हूँ आप ध्यान पुरुवक सुलिए एक वैदिस नाम का नगर था जिसमें प्रहमन छत्रिय वैशिक और सुत्र चारोवर्ण आनंद सयत रहत्य थे उस नगर में सदे वेद्ध्वणी गुझा करती थी तथा पापी-दुरा-चारिध था नास्तिक उस नगर में कोई नहीं था उस नगर में चैत्रत्रत नाम का चंडवन्सी राजा राच करता था वह थ्यन्डवान थ धर्मी था उस नगर में कोई थे पंजूस नहीं था सभी नगरवासी विश्णु भक्त थे और आवाल पृत इस्त्री पुरुस इकार्दसी का व्रत किया कर एक समय फालगुन मात के सुक्र बख्च की आमलकी इकार्दसी आई उस दिन राजा प्रजा तथा पाल पृत सबने हर्स पुर्वक व्रत किया राजा अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर पूर्ण कोंग स्थापित करके धूप धीप नवेद पंचरतन आदी से धात्री आमले का पूजन करने लगे और इस प्रकार अस्तुती करने लगे हे धात्री तुम ब्रह्म स्वरूप हो तुम ब्रह्माजी तवारा उत्पन्य हुए हो और समस्त पापों का नास करने वाले हो तुमको नमस्कार है अब तुम मेरा अर्थ वैसे कार करो तुम स्रीराम चंप जीत्वारा सम्मानित हो मैं आपकी प्रास्णा खरता हो अटा उस मंदिर में सबने रात्री का जाग्रन किया। रात के समय वहां एक बहेलिया आया जो अत्यात पापी और दुराचारी था। वह अपने कुटुम का पालन चीव हत्या करके किया करता था। भूक और प्यास से अत्यात व्याकुल वह बहेलिया। इस जागरन को देखने के दिये मंदिल के कोने में बैठ गया और विश्णु भगवान तथा एकार्दसी महात्मय की कथा सुनने लगा इस प्रकार अन्य मनुश्यों की भाती उसने भी सारी रात जाग कर बिता दी प्राताकान होते ही सब लोग अपने घर चले गये तो बहेलिया भी अपने घर चला गया घर जागर उसने भोजन किया कुछ समय बीतने के पस्चा उस बहेलिय की मृत्य हो गए मगर उस आमलकिय कार्दसी के ब्रत तथा जागरन से उसने राजा विदूरत के घर चन लिया और उसका नाम वसूरत रखा गया युवा होने पर वह चतुरंगनी सेना के सहित तथा धन धाने से युक्त होकर दस हजार ग्रामों का पालन करने लगा वह तेज में सूरे के समान, कांती में चन्रमा के समान, वीर्ता में भगवान विष्णो के समान और छमा में पृत्वी के समान था वह त्यन धार्मिक सत्यवादी, कर्म वीर और विष्णो भक्त था वह प्रजा का समान भाव से पालन करता था दान देना उसका नित्य कर्तव्य था एक दिन राजा सिकार खेलने के लिए गया देवयोग से वह मार्व भूल गया और दिसाग्यान ना रहने के कारण उसी वन में एक व्रिक्च के नीचे सो गया थोरी देजवाद पहारी मलेच वहाँ पर आ गये और राजा को अकेला देखकर मारो मारो सब्द करते हुई राजा की और दोरे मलेच कहने लगे की इसी दोस्ट राजा ने हमारी माता पिता पुत्र पौत्र आती हनेक संबंधियों को मारा है तथा देश से निकाल दिया है तह इसको मवस्य मारना चाहिए ऐसा कह कर वे मलेच उस राजा को मारने दोरे और अनेक प्रकार के अस्त्र सस्त्र उसके उपर फेके वे सब अस्त्र सस्त्र राजा के सरीर पर गिरते ही नस्त हो जाते और उनका वार पुस्प के समान परतीत होता अब उन मलेचों के अस्तर सस्तर उल्टा नहीं पर रहार करने लगी जिससे वे मुर्चित होकर गिरने लगी उसी समय राजा के सरीर से एक देवे इस्त्री उत्पन हुई वह इस्त्री अत्यांत सुन्दन होते हुई भी उसकी रिकुटी टेड़ी थी उसकी आँखों से लागवाल अगनी निकल रही थी जिससे वह दूसरे काल के समान प्रतीत होती थी वह इस्त्री मलेचों को मारने दोरी और थोरी ही देर में उसने सर मलेचों को काल के गाल में पहुचा दिया जब राजा सोकर उठा तो उसने मलेचों को मरा हुआ देह कर कहा कि इन सत्रुओं को किसने मारा है इस वन में मेरा कौन ही तेसी रहता है वह ऐसा विचार कर ही रहा था कि आकास वानी हुई हे राजा इस संसार में विश्नु भगवान के अतरिक्त कौन तेरी सहाईता कर सकता है इस आकास वानी को सुनकर राजा अपने राचे में आगे और सुख पुर्वक राचे करने लगा महरसी वसिस्ट बोले की हे राजन यह आमलकी एकारदसी के व्रत का प्रभाव था जो वनुश्य इस आमलकी एकारदसी का व्रत करते हैं वे प्रतेक कार में सफल होते हैं और रंत में विश्नु लोग को जाते हैं वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब करते जिससे आब व्रत की कताई धर्मी कहानिया समय पर सुन सकते हैं